हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम class 10 का chapter from the diary of Anne Frank देखने जा रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सजेशंस कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Anne Frank 12 जून 1929 में as a German born Jewish girl थी, जिसने ये डायरी जब लिखी थी जब वो उनकी फैमिली और चार दोस्तों के साथ एम्स्टर्डम में छुपी हुई थी, जब वर्ल्ड वॉर टू के टाइम नीदरलैंड्स का जर्मनी पर कब्जा था। एने ने एक डायरी लिखना शुरू की जब उसके फादर ने उसे उसके थर्टींथ बर्थडे पर एक डायरी एज अ गिफ्ट दी। Anne Frank को लगता है कि डायरी में लिखना उसके लिए एक अजीब एक्सपीरियंस है, क्योंकि उसने पहले कभी कुछ भी नहीं लिखा था। एने का सोचना था कि एक तेरह साल की छोटी बच्ची की बातों में कौन इंटरेस्टेड होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। और एने ने अपनी फैमिली का डायरी में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया ताकि हम उसकी फैमिली, रिलेटिव्स और उसकी एज का ओवरव्यू पता कर सकें। एने का मानना था कि लोगों के कंपैरिजन में पेपर में ज़्यादा पेशेंस है। उसके थर्टी फ्रेंड्स थे, लेकिन उसका एक भी सच्चा दोस्त नहीं था जिसका वो विश्वास कर सके। इसलिए ही उसने डायरी राइटिंग शुरू की और उसने अपनी डायरी का नाम किटी रखा, जो उसकी दोस्त थी। उसके बाद एने और उसकी फैमिली अपने सीक्रेट एनेक्स में शिफ्ट हो गए, जहां पर सामने ऑफिस था, स्टोर रूम था और पीछे की तरफ एक सीक्रेट एनेक्स बना हुआ था और उसका एंट्रेंस एक बुक केस के पीछे से था और वो कुछ इस तरह से पार्टीशन किया गया था। उनकी पूरी क्लास डर से कांप रही थी, क्योंकि आज टीचर्स डिसाइड करने वाले हैं कि कौन अगली क्लास में प्रमोट किया जाएगा। एने उसके फ्रेंड्स जैसी कुछ ज़्यादा घबराई हुई नहीं थी, पर वो बस मैथ्स के लिए श्योर नहीं थी। मिस्टर केजिंग, उसके मैथ्स टीचर, उससे बहुत परेशान थे क्योंकि वो बहुत बात करती थी। एज अ पनिशमेंट वो एने को ऐसे लिखने के लिए कहा करते थे। उन्होंने उसको द चैटर बॉक्स पर ऐसे लिखने को कहा। एने ने ऐसे लिखा। उसने उसमें आर्ग्यू किया वो इस चीज में मदद नहीं कर सकती, लेकिन वो इस हेरिडिटरी ट्रेट को कंट्रोल करने का वादा करती है। इसके बाद एने में कोई सुधार न देखने के कारण उन्होंने उसे एक और ऐसे लिखने के लिए दिया, the incorrigible chatterbox. Third lesson के दौरान उन्होंने quack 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 said mistress chatterbox पर ऐसे लिखने को बोला। पूरी क्लास और एने हंसने लगी। उसकी फ्रेंड्स से हेल्प लेकर उसने तीन डकलिंग्स के बारे में एक पोयम लिखी और उसने उसमें लिखा कि ज़्यादा क्वैक क्वैक करने की वजह से उन डकलिंग्स को उनके फादर ने मार डाला।
इसको पढ़ने के बाद मिस्टर केजिंग ने उसे एक भी पनिशमेंट नहीं दिया। फोर्थ अगस्त 1944 में एने को उनकी मदर, सिस्टर और फादर के साथ कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया गया। वो 1945 में बैरगन बेल्सन के टाइफस में मारी गई। उसके फादर ओटो ही सरवाइव कर पाए और उन्होंने ही एने की डायरी को 1947 में the diary of young girl के नाम से पब्लिश करवाया। Anne Frank होप और फेथ की सिंबल थी। एने ऐसी भयानक स्थिति में होने के बावजूद हमेशा पॉजिटिव और हैप्पी रहती थी। इसलिए हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए, हमें हमेशा हैप्पी और पॉजिटिव रहना चाहिए।